हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का welcome है Gurukul Hub यूट्यूब चैनल पर। और आज मैं आपके लिए मैथ्स के कुछ ज़बरदस्त क्वेश्चंस लेकर आया हूं। तो बिल्कुल इस क्लास के साथ जुड़ें और बिल्कुल लास्ट तक जुड़ें, क्योंकि क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। तो यहाँ पर आज मैं पांच आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से क्वेश्चंस कराऊंगा और बिल्कुल स्लाइड के जरिए बिल्कुल आराम से समझ कर चलें, बिल्कुल बेहतर ये क्लास होने वाली है। ठीक है, तो बहुत लंबी वीडियो नहीं है, पांच क्वेश्चन की वीडियो रहेगी, 10 से 12 मिनट के अंदर आपके ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करा दिए जाएंगे। तो बिल्कुल जुड़ें इस क्लास के साथ और क्लास को लाइक एंड शेयर जरूर से करके चलें। तो चलिए स्टूडेंट चलते हैं पहले सवाल पर। पहला सवाल हमें क्या दिया गया है, यहां पर दिया गया है 2.47747 के ऊपर बार है, 3.53 उसके ऊपर बार है, 53 के ऊपर 0.05 और इसके ऊपर बार है। और स्टूडेंट आप अपने साइड से यहां पर कमेंट में आंसर भी दे सकते हैं अगर आपको इसका आंसर पता चल रहा है। तो स्टूडेंट करते क्या है, जब इस तरह का सवाल होता है तो उसको सीधे सीधे आपको जोड़ना है। 2.47, 3.53, ठीक है, और 0.05 इनको प्लस कर लेना है। बार यहां पर सेम दो दो पोजीशन पर है, अगर पोजीशन दो दो पोजीशन पर नहीं होता तो उसे अपने हिसाब से हम अरेंज करते हैं, बट यहां पर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो 7 और 3 10 और 5 15, ठीक है, और 5 और 4 9 और 1 बनेगा 10, ठीक है, और ये पॉइंट लग जाएगा 3 2 5 और 1 6, तो कितना बनेगा, ये बन गया स्टूडेंट 6.05, ठीक है, 6.05। अब स्टूडेंट यहां पर हमारा जो आंसर बनना चाहिए कायदे में वो बनना चाहिए 6.05 और उसके ऊपर बार, बट यहां पर हमारा आंसर नहीं दिया गया है, तो हमारा जो सही आंसर क्या रहेगा वो रहेगा स्टूडेंट यहां पर रहेगा 6.06 के ऊपर बार। क्योंकि जब इसको आप पूरी तरह से सॉल्व करेंगे, तो जब आप इसको पूरी तरह से सॉल्व करेंगे, या तो मैंने आपको शॉर्ट वे बता दिया इसका करने का, ठीक है, जब आपको इसको पूरी तरह से बार हटाकर, ठीक है, तब इसको सॉल्व करते हैं, या ये कह लीजिए कि 6.06666 इस तरह से जो वैल्यू बनकर आती है ना, 0.06 और 06 और 06, ठीक है, जब वो डिवाइड करके बनती है तो उसी तरह से बनकर आएगी। तो आंसर जो रहेगा वो zero point six point zero five to the power के ऊपर बार ना होकर 6.06 और इसके ऊपर बार आप लगाकर चलेंगे। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर सॉल्व हो जाता है। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। तो चलिए अब इस क्वेश्चन पर आते हैं और ये क्वेश्चन क्या है कि x is equal to दिया 99999, तो 81 x to the power five five minus x upon nine x square minus one two x square plus three. अब ये क्या होगा, देखिए ऊपर से हम x common लेंगे तो student 81 x to the power 4 minus one रह जाएगा, ठीक है, और नीचे क्या बन जाएगा nine x square minus one, इसको तो ऐसे रहने दीजिए, यहाँ से 3 कॉमन ले लीजिए तो ये बन जाएगा तीन दिया नौ, nine x square plus one, ठीक है।
ऊपर हमने x common लिया और नीचे लिया तीन यहाँ से कॉमन, तो ऊपर को इसको ऐसे रहने दीजिए, तो ये रहेगा 81 x to the power four minus one. और स्टूडेंट अगर मैं यहाँ देखूँ नाइन स्क्वायर प्लस वन और nine square plus minus one है, इधर प्लस वन है, तो क्या बन रहा है a minus b, a minus b a plus b बन रहा है। तो a minus b a plus b क्या होता है, a square minus b square. तो ए स्क्वायर क्या रहेगा, नाइन का स्क्वायर यानी कि नाइन का स्क्वायर कितना होगा एटी वन, और x square eight x to the power four और माइनस वन, ठीक है, तो वन ही रहेगा, और तीन यहाँ नीचे ये वाला आ ही जाएगा। इन दोनों की मल्टीप्लाई करके बनाया मैंने eighty one x to the power four minus one, और ये आपस में कैंसिल हो जाएगा तो एक्स बाई थ्री बचेगा, और एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी दी गई है nine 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 nine, और थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना बनेगा three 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 three, ठीक है, तो सी ऑप्शन हमारा आंसर यहाँ पर हमें मिल जाएगा। समझ में आ गया? तो इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन इजीली सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया कि x to the power three, x to the power three plus y to the power three ratio x to the power three minus y to the power three, one thirty three और वन हंड्रेड सेवनटीन यहाँ पर दिया गया है। तो आपको x की वैल्यू कुछ पुट करनी पड़ेगी, y की वैल्यू कुछ पुट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो अगर स्टूडेंट अगर स्टूडेंट यहाँ पर अगर ऑप्शन के हिसाब से देखूं तो दो और तीन तो बहुत छोटी वैल्यू हो जाती है, तो उनको तो आप नहीं लेंगे। दो दूनी चार दूनी आठ, तीन तीन नौ होती है सत्ताईस, तो जुड़ने के बाद कुछ भी नहीं बनने वाला, ठीक है। एक सौ तैंतीस बहुत बड़ी वैल्यू। तो अगर मैं पांच और चार के साथ सॉल्व करता हूं, ठीक है, पांच और चार के साथ सॉल्व करता हूं तो इसमें एक सौ पच्चीस और चार चौक सोलह चौका चौसठ, ये बहुत बड़ी वैल्यू हो जाएगी, तो ये भी आंसर नहीं बनेगा। तो सी ऑप्शन चेक करते हैं, पांच की पावर तीन एक सौ पच्चीस बनेगा और दो की पावर तीन कितना बन जाएगा आठ, तो एक जोड़कर कितना बन जाएगा एक सौ तैंतीस, और एक सौ पच्चीस में से अगर आठ में घटाऊंगा तो कितना बन जाएगा एक सौ सत्रह बन जाएगा, ठीक है। एक सौ तैंतीस और एक सौ सत्रह का ही यहाँ पर रेशियो में दिया गया है, तो ऑप्शन हमारा क्या रहेगा, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर आंसर रह जाएगा। क्या आंसर रहेगा, सी ऑप्शन यहाँ पर हमारा सही आंसर रहेगा। तो ये तरीका रहेगा इसको सॉल्व करने का, तो सी ऑप्शन हमारा आंसर आ गया, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ पर हमें रूट में वैल्यू दी गई है, करनी है, और यहाँ पर सबसे छोटी संख्या पूछी है, सबसे छोटी संख्या यहाँ पर पूछी है। अगर यहाँ पर रूट में वैल्यू की बात करें तो आठ पाँच तेरह बन रहा है, ये भी सात छः तेरह बन रहा है, और दस और तीन तेरह बन रहा है, और यहाँ पर ग्यारह और तीन तेरह बन रहा है, ठीक है। अगर जोड़ते हैं तो यहाँ पर सभी जगह सेम वैल्यू बनती है, बट अगर स्टूडेंट यहाँ पर डिफरेंस की बात करूं, आठ में से पांच घटाऊंगा तो तीन बनेगा, सात में से छह घटाऊंगा तो एक बनेगा, ठीक है, दस में से यहाँ पर तीन घटाएंगे तो सात बनेगा, और ग्यारह में से दो घटाएंगे तो यहाँ पर क्या बनेगा, नौ बनेगा। तो सबसे बड़ी वैल्यू कौन सी बनकर आ रही है, नौ बनकर आ रही है घटाने पर। तो जो सबसे बड़ी वैल्यू यहाँ पर घटाने पर आ रही है वही इसका आंसर रहेगी, यानी कि सबसे छोटी संख्या जो बनकर आएगी वो आपकी यहाँ पर यही बनकर आएगी, ठीक है। समझ में आ गया?
तो इस तरीके से आप इसे सॉल्व करके चलेंगे, ठीक है। बाकी इसको करने का तरीका यह है, डिटेल में अगर जाते हैं, डिटेल में अगर जाते हैं तो इन दोनों का इसका वर्ग कर लीजिए। वर्ग करेंगे तो आठ और पाँच, भाई रूट आठ का स्क्वायर आठ रहेगा, ठीक है, और पाँच का स्क्वायर पाँच रहेगा, और दोनों का मल्टीप्लीकेशन कितना हो जाएगा, आठ पंजे चालीस, तो यानी कि कितना हो जाएगा, दो रूट चालीस हो जाएगा, ठीक है। तो तेरह प्लस दो रूट चालीस रहेगा। इसको भी सॉल्व करेंगे तो ये भी तेरह बनेगा, प्लस ये बन जाएगा दो रूट बयालीस बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर सॉल्व करेंगे थर्ड वाले ऑप्शन को, सी ऑप्शन को, तो ये भी तेरह बनेगा, लेकिन रूट कितना हो जाएगा, दो रूट तीस हो जाएगा। और यहाँ पर अगर सॉल्व करेंगे तो ये ग्यारह और दो तेरह, ये भी तेरह बन जाएगा, और ग्यारह दूनी बाईस, दो रूट बाईस बनेगा। तो तेरह तो सभी में बन रहा है, और तेरह में क्या जुड़ रहा है, रूट वाली वैल्यू, सबसे बड़ी रूट वाली वैल्यू यहाँ पर है, तो ये सबसे बड़ी संख्या बनेगी, और रूट में सबसे छोटी संख्या बाईस है, तो ये सबसे छोटी संख्या बनेगी। तो मैंने क्या बताया, डी ऑप्शन आंसर रहेगा। तो आप इनके अंतर को देख लीजिए, अंतर देखेंगे तो जो सबसे बड़ा अंतर होगा वो आपकी सबसे छोटी रूट वैल्यू बनाएगा, ठीक है। तो आंसर रहेगा आपका डी ऑप्शन, इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा आपका डी ऑप्शन। समझ में आ रहा है ना? चलिए चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आया है और ये क्वेश्चन है आपका ट्रिग्नोमेट्री का। ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया सवाल है। सवाल है the numerical value of sine seven upon sec square theta plus three upon one plus cot square theta plus four sine square theta is, ठीक है। अब इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, देखिए ध्यान देंगे। अगर मैं इसकी शॉर्ट ट्रिक आपको बताना चाहूं तो क्या बताऊंगा, ठीक है। ये जो सात है, ठीक है, अब इसके बाद देखिए कि इसके बाद जो न्यूमेरिकल वैल्यू आ रही है क्या उनका सम भी सात बन रहा है, ठीक है। तो सात है और तीन और चार कितना बन रहा है, सात ही बन रहा है। तो श्रीमान इसका सही आंसर क्या रहेगा, सेवन रहेगा, ठीक है। तो क्या आंसर आएगा इसका, सेवन सही आंसर आएगा। बट अगर सॉल्व ही करना है कि सॉल्व ही करें तो कैसे करेंगे, तो seven sec square theta one upon sec square theta कितना होता है स्टूडेंट, कॉस स्क्वायर थीटा होता है, तो ये कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, plus three one plus cot square theta होता है स्टूडेंट कॉसेक स्क्वायर थीटा, क्योंकि हमारा जो फार्मूला कहता है वो कहता है कि cosec square theta minus cot square theta is equal to one, तो कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा one plus cot square theta. तो one upon cosec square theta ये भी साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, sine square theta plus four sine square theta, ठीक है। Seven cos square theta plus ये कितना हो जाएगा सेवन साइन स्क्वायर थीटा, तो कॉमन ले लूंगा तो कॉस स्क्वायर थीटा प्लस ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। और ये आपका फॉर्मूला होता है वन होता है, तो सेवन इंटू वन कितना आ जाएगा आंसर, सेवन ही इसका आंसर आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया आपको? तो स्टूडेंट ये थे पांच क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक से रिलेटेड पांच क्वेश्चन, और जो मैंने आपको इस छोटी सी वीडियो के जरिए क्लियर करा दिए हैं। तो जब तक हमारी लाइव क्लास नहीं होती है तब तक आपको इसी तरह से लगातार वीडियोस मिलती रहेंगी, आप वीडियोस के साथ जुड़े रहिए। कुछ वीडियोस आपको बोर्ड पर पढ़ाने को पढ़, बोर्ड के साथ मिलेगी, जहां पर बोर्ड पर पढ़ाया जाता है, कुछ वीडियोस आपको स्लाइड्स के जरिए मिलेंगे। लेकिन किसी भी तरीके से ऐसा नहीं होगा कि आपकी क्लासेस को बाधित कर दिया जाए। किसी ना किसी तरीके से हम आप तक ये कंटेंट अपना प्रोवाइड कराते रहेंगे, अपनी क्लासेस को सुचारू रूप से जारी रखेंगे। बस आप जुड़े रहिए हमारे साथ। अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो स्टूडेंट जल्दी से लाइक कर दीजिए, साथ ही शेयर जरूर से कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारी इन क्लासेस के साथ जुड़ सकें। ठीक है, और जो बच्चे नए हैं उन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, thank you so much.